से सुबह की सुप्रभात। तो सभी जो बच्चे हैं जल्दी से आ जाइए। ये करंट आपको सतारह अठारह उन्नीस तक का करंट है, जो दिसंबर का करंट है। इसके अलावा जो बचा हुआ होगा ऑनवर्ड 19 से, उसको हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो करंट का आपको ब्यौरा मिलेगा, ये जितने भी एग्ज़ाम होंगे वहाँ पर ये हेल्प करेगा। Defence defence minister Rajnath Singh says government aims to make India an in indigenous ship building hub. तो यहाँ से हम क्या सीखने वाले हैं, जो इंग्लिश में जानने वाले हो यहाँ से जान सकते हैं कि डिफेंस मिनिस्टर जो हमारे राज, राज, राजनाथ जी हैं, उन्होंने ये बात कही। बात क्या कही कि जो हमारे देश के अंदर अगर हम बातचीत करेंगे, देश के अंदर यहाँ पर मैं आपको अगर बातचीत करूँ तो यहाँ पर आइए कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि सरकार का लक्ष्य भारत को स्वदेशी जहाज निर्माण केंद्र का हब बनाना है। अगर हम अपने देश में ही बनी चीज़ों को क्या करेंगे, यूज़ करते हैं और उसको बनाते हैं, तो कहीं ना कहीं हम बातचीत करें तो ये रोज़गार के लिए भी काफ़ी अच्छा होगा। किसके लिए अच्छा होगा? ये रोज़गार के लिए भी काफ़ी अच्छा होगा। और उन्होंने बातचीत क्या कही है, बातचीत में उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य सामने रखे हैं जो हमारे पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। और मैंने यहाँ पर अंडरलाइन भी किया है कि ध्वंसक आईएनएस जो मोरमुगाओ को कमीशन करने के बाद बोल रहे हैं, तो ये क्या है? ये जो है नौसेना में एक मान लो कि ये शिप था जो जिसको क्या किया गया है, कमीशन करने की बातचीत कही। और आईएनएस मोरमुगाओ भारतीय नौसेना के सबसे सक्षम जहाज़ों में से एक था और इसको कमीशन कर दिया गया। तो हमारे यहाँ, हमारे लिए यहाँ से क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन यही पूछ लेंगे, आईएनएस मोरमुगाओ एक है, तो ये क्या है, एक नौसेना जहाज है और इसको हाल में ही क्या किया गया है, कमीशन, डी कमीशन, मतलब जो को कमीशन, कमीशन का मतलब है कि उसे क्या किया गया है, अब ये यूज में आएगा। ये बातचीत की इन्होंने। और ये जो है हमारा अपना जो देश है उसमें ये बनाया गया जहाज है। ये क्या है, बनाया गया जहाज है। तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट वन जो आपके सामने, एक मिनट रुकना, नेक्स्ट वन जो आपके सामने न्यूज है वो इस तरह है। Cross direct tax collection for the financial year 2020 to 23 register growth of the growth of twenty five point nine मतलब नाइन जीरो परसेंट। तो यहाँ पर ये जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसकी साइड से न्यूज़ है और न्यूज़ में जो बातचीत कही है वो हमारे लिए क्या क्या यहाँ से इंपॉर्टेंट होगा। वित्त वर्ष 2000 जो बाईस और तेईस है उसके लिए सकल प्रत्यक्ष संग्रह जो है वो कितना हुआ वो आपके सामने है। तो डिटो इसको इतना सा याद रख लेना और हमारे लिए यहाँ कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये 2022 और 23 के लिए जो हमारा टैक्स जो था और इसको हम सकल कमाई जो यहाँ पर लिखा हुआ जो नेट टैक्स जो कलेक्शन हुई है उसमें इतने परसेंट वृद्धि अंकित की, अंकित की गई है।
तो ये चीज़ें आपके लिए क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे नेक्स्ट वन है, गृह मंत्री अमित शाह ने पूर्वोत्तर जो राज्य है वहाँ पर विद्रोह विद्रोहियों से हथियार डालने और आर्थिक विकास की गति को मदद करने की अपील की। उन्होंने बोला कि जो पूर्वोत्तर में विद्रोह विद्रोही होते हैं उनको कैसे रोका जाए और साथ में इकोनॉमी को कैसे बढ़ा बढ़ाया जाए, इकोनॉमी की जो गतिविधियाँ उसको कैसे ऊपर लिया जाए। और ये केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जो ये मीटिंग चली थी, और ये मीटिंग हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। कैसे मीटिंग इंपॉर्टेंट है, अगर मैं यहाँ आपसे बातचीत कहूँ तो ये जो लिखा हुआ है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव जो क्षेत्रीय मीटिंग हुई, कहाँ पर हुई, तो ये हमारा जो पूर्वोत्तर भारत है वहाँ पर ये मीटिंग देखने को मिली और उसमें हमारे जो देश के गृह मंत्री है उन्होंने ये बातचीत कही कि क्या करना चाहिए, जो वहाँ के लोग हैं उनको क्या करना चाहिए, सहयोग करना चाहिए। इससे क्या होगा कि जो आतंकवाद या जो हथियार की में जो इंडल्ज लोग हैं वो क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे और इसके साथ हम इंडिया को आगे ले जाएंगे। Innovation is going to be key factor in the making India as a developed nation by two मतलब सॉरी जो 2047 ये हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमन जी है उन्होंने ये बातचीत कही। हमारे लिए ये न्यूज़ पहले इंपॉर्टेंट हो जा हो रही है। ये जो है इन्होंने ये बातचीत कही कि इनोवेशन, इनोवेशन का मतलब होता है अनुसंधान। अनुसंधान के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, इंडिया को, इंडिया को हम एक अगर हम बातचीत करें तो एक क्या बना सकते हैं, विकसित राष्ट्र बना सकते हैं। ये हम कब तक सोच रहे हैं, हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर जी है वो दो हज़ार सैंतालीस तक ये बातचीत सोच रहे हैं कि कहीं ना कहीं हम भारत को क्या बना सकते हैं, एक विकसित देश बना सकते हैं, डेवलप्ड कंट्री बना सकते हैं। और इसके लिए एकमात्र एक कारण है इनोवेशन, जिसको हम नवाचार बोलते हैं। नवाचार का मतलब होता है रिसर्च करके और क्रिएटिव आइडियाज़ के माध्यम से ये किया जा सकता है। यहाँ ये जो इन्होंने बातचीत कही है ये एक जो कि मतलब माध्यम था जिस माध्यम से वो बातचीत कर रहे हैं, तो कहाँ से ये कर रहे हैं, आईआईटी मद्रास में रविवार को बेहतर काल के लिए एक समिट हुई है। आपसे पूछ सकते हैं कि हाल ही में प्रौद्योगिकी के डेवलपमेंट के लिए कहाँ पर एक समिट हुई, तो ये आईआईटी जो मद्रास है वहाँ पर ये बातचीत हुई। और C S R C S R शिखर सम्मेलन के समापन को संबंध मतलब जो ये जो है प्रौद्योगिकी पर ये जो मीटिंग हुई तो ये किसने की है, सी एस आर ने ये मीटिंग की। और जिस रीजन में की वो मद्रास था, वहाँ पर जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जी थे वो बोल रहे थे कि अगर हमें इंडिया को डेवलप करना है तो हमें क्या क्या करना पड़ेगा, हमें किन किन फील्ड में जाना पड़ेगा। तो इन्होंने बातचीत की कि जो सरकार ने कॉर्पोरेट जो मतलब कॉर्पोरेट इंडिया को सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित करने की जरूरत है। देखो यहाँ सी एस आर की सी एस आर की भी बात की है। सी एस आर का मतलब होता है सॉरी ठीक ही तो बोल रहा हूँ कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होगी वो जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट है उनको लेनी पड़ेगी। अगर वो ले लेते हैं तो क्या होगा, हम इंडिया को क्या कर सकते हैं, हम इंडिया को दो हज़ार सैंतालीस तक क्या कर सकते हैं, एक विकसित देश बना सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने बोला कि इनोवेशन ही एकमात्र ऐसा कारण है, सॉरी जो एक ऐसा फैक्टर है जो क्या कर सकता है, इंडिया को दो हज़ार सैंतालीस तक एक क्या बना सकता है, डेवलप्ड कंट्री बना सकता है। तो ये चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आईआईटी मद्रास में इस समिट और साथ में जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर जी है उनका ये जो भाषण है, इससे हमें यही चीज़ निकालनी है और ये जो था ये आपको अच्छे से याद रखना है। पीएम मोदी लॉन्च गृह प्रवेश प्रोग्राम इन अगरतला। तो ये गृह प्रोग्राम जो है, पहले तो ये पूछ लेंगे, हाल ही में पीएम मोदी ने ये गृह जो प्रवेश प्रोग्राम है किस राज्य में लॉन्च किया, तो अगरतला। आपको पता है अगरतला जो है त्रिपुरा की क्या है, राजधानी है। त्रिपुरा की क्या है, राजधानी। अगरतला किसकी राजधानी है, त्रिपुरा की राजधानी है। अगर हम बातचीत करें सामान्य भाषा में हम बातचीत करें तो किसकी राजधानी है, त्रिपुरा की राजधानी है। ये आप यहाँ से देख सकते हैं क्योंकि मैंने न्यूज़ वहीं से लगाई है। अब हमें ये देखना है कि गृह प्रवेश क्या है, ये क्यों इंपॉर्टेंट है। तो जो Grih Pravesh programme in Agartala for then two lakh beneficiary under the Pradhan Mantri Awas Yojana urban and rural scheme. Addressing the, ये रैली हुई थी और रैली में ये जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है वो एड्रेस कर रहे हैं और एड्रेस में उन्होंने क्या किया, किया कि जो वहाँ पर जो आवासीय जो मतलब प्रधानमंत्री आवास योजना चलाई थी उस उसको क्या करना है, अपलिफ्ट करना है। और अपलिफ्ट करने के लिए उन्होंने ये जो नई मतलब स्कीम चलाई, उस स्कीम को नाम क्या दिया है, उसको नाम दिया है, उसको नाम ये दिया कि जो गृह प्रवेश स्कीम की बातचीत की। इसके अलावा इस गृह प्रवेश स्कीम में अन्य जो प्रोग्राम आएंगे वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी क्या करना है, डेवलप करने की उन्होंने बात की। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये ये याद रखनी है कि जो ये कुछ एक स्टेट है, जैसे कि हम बातचीत करें मेघालय जो है, Mizoram, Manipur, Tripura and Assam with focus on improving road connectivity. देखो यहाँ ये तेलंगाना से इसको लॉन्च किया गया। इसके अलावा अगर हम बातचीत करें तो इन राज्यों में भी उन्होंने बातचीत की, की है कि आने वाले समय में इन राज्यों में भी इस तरह की स्कीम जो है लॉन्च की जा सकती है। तो यहाँ से हम, हमने क्या देखना है कि जो गृह प्रवेश है वो कहाँ है, इंफ्रास्ट्रक्चर और जो रोडवेज कनेक्टिविटी है उसको बढ़ाने के लिए ये स्कीम चली हुई है। India says reversing ecosystem degradation and the halting global biodiversity loss are essential for the socio economic development and the well-being people. देखो यहाँ पर हमें कई चीज़ें सीखने को मिल रही है कि हम इंडिया को एक इकोसिस्टम कैसे बना सकते हैं। इकोसिस्टम, उसके बाद जो इकोसिस्टम डिग्रेडिंग हो रहा है, जो कमी हो रही है, इकोसिस्टम का मतलब होता है कि ऐसी गतिविधियां करनी है जो एनवायरनमेंट को हार्म ना करे। तो हम इकोसिस्टम को कैसे मेंटेन कर सकते हैं, जो डिग्रेशन है उसको कैसे कम कर सकते हैं जो इकोसिस्टम की है। उसके बाद हॉल्टिंग ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी, हम बायोडाइवर्सिटी को कैसे बढ़ा सकते हैं। जो हमारी सोशल और इकोनॉमी लाइफ है उसके लिए ये हार्मफुल है इसका डिग्रेडेशन। तो उसको डेवलप करने के लिए हम लोगों के अंदर क्या क्या मतलब जो क्रिएटिविटी है कर सकते हैं, उनको कैसे जागरूक कर सकते हैं इसके प्रति। तो ये हमारे जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर थे भूपेंद्र सिंह, वो ये बातचीत कह रहे थे और कहाँ पर ये बातचीत कह रहे थे तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। मैंने कुछ एक चीज़ें अंडरलाइन भी की होगी आई थिंक। तो ये जो लोगों की भलाई के लिए उन्होंने बातचीत की है, अगर अंडरलाइन किया होगा तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से कुछ एक चीज़ें जो है आपको मैं बताना चाहता हूँ। और ये ये चीज़ है मैंने अंडरलाइन की थी कि मॉन्ट्रियल कनाडा में ये जो समिट हो रही थी, और ये समिट कौन सी थी, ये समिट जो है राष्ट्र जैव विविधता के ऊपर एक समिट हुआ। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय जैव विविधता में इस के ऊपर एक समिट हुआ और समिट जहाँ पर हुआ वो मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ। और इसका उद्देश्य क्या था, जो बायोडाइवर्सिटी लॉस हो रहा है उसको प्रोटेक्ट करना है। और वहाँ पर हमारे ये जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर है वो बातचीत कर रहे थे। तो ये जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये समिट ही इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में जो कॉप फिफ्टीन है वो उसका संबंध किससे है। तो कॉप फिफ्टीन जो है इसका संबंध जो है लॉस ऑफ जो बायोडाइवर्सिटी है उसको डेवलपमेंट करना है। और इको बायोडाइवर्सिटी जो है, इको बायोडाइवर्सिटी का मतलब है कि हमें ऐसे काम करने हैं जिससे हमारी बायोडाइवर्सिटी भी मेंटेन रहे और साथ में जो इकोनॉमी है, जो हमारी इकोनॉमी है वो भी आगे बढ़े। तो ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखनी है। अगर इको जो बायोडाइवर्सिटी है मेंटेन रहेगी तो कहीं ना कहीं रोजगार और साथ में जो एग्रीकल्चर है उसके ऊपर भी क्या होगा, उसका कहीं ना कहीं मतलब प्रभाव देखने को मिलेगा। इकोलॉजी की बातचीत की है, क्योंकि इकोलॉजी की वजह से क्या होगा, इकोलॉजी की वजह से जो हमारा एनवायरनमेंट की गतिविधियां हैं, जैसे कि हम बातचीत करें जो प्रेसिपिटेशन की बातचीत करें, वर्षा की बातचीत करें, उसका जो साइकिल है वो भी अच्छे अच्छे से चलेगा और साथ में जो वाटर साइकिल है या अन्य जो मानसून टाइप की गतिविधियां हैं वो भी कहीं ना कहीं इससे इंटरलिंकिंग होती है। तो ये हमें याद रखना है। आगे इंडियन ओरिजिन लियो वराड जो वराडकर है is the new prime minister of Ireland. PM Modi congratulation मतलब जो कॉन्ग्रेचुलेट्स हिम। तो ये आप इंग्लिश में न्यूज़ देख सकते हैं कि इंग्लिश में जो न्यूज़ है वो इस तरह है कि जो आयरलैंड के नए पीएम बन गए हैं और उनका नाम क्या है, उनका नाम मैं दोबारा से अगर आपसे आपको बताऊं तो लियो वराडकर। तो आगे हिंदी में आप देख सकते हैं, इतना ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में जो ये ग्रेट पर्सनैलिटी है जिनका नाम भारतीय मूल के हैं, लियो वराडकर है, और कहाँ के पीएम बन गए हैं, आयरलैंड। और आयरलैंड जो है एक यूरोपियन कॉन्टिनेंट में पड़ने वाला एक देश है, आपको अच्छे से पता होगा, जो एनी बेसेंट थी इसी रीजन से बिलोंग करती थी। तो ये चीज़ें आपको क्या करनी है, अच्छे से याद रखनी है। और हमारे लिए अगर आप आयरलैंड को यहाँ पर देखना चाहें तो ये मैप में देख सकते हैं, इसके नॉर्थ में जो आपको नॉर्थ अटलांटिक देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बातचीत करें तो जो आप मैप को देखेंगे तो मैप में आप देख सकते हैं कि ये जो है ये आपको नॉर्थ अटलांटिक ओशन के साथ लगने वाला प्लेस देखने को मिल रहा है। ये आपका यूके है, साथ में इंग्लैंड, वेल्स और जो आप अन्य जो प्लेसेस है उसको देख पा रहे हैं। तो ये चीज़ आपके लिए क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम ज़्यादा यहाँ से कुछ नहीं सीखने वाले हैं। और हम क्या करेंगे, हम जो है अन्य चीज़ें यहाँ से कुछ भी नहीं पढ़ेंगे। हमारे लिए यही न्यूज़ क्या थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। आगे चलिए, ये जो है ये न्यूज़ मैंने क्यों लगाई है, क्योंकि यहाँ से आपको एक चीज़ सीखनी है। जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उनका नाम क्या है, मनोज सिन्हा है। और उन्होंने अटेंडेड बदलता Jammu Kashmir conference in the Mumbai yesterday and the state Jammu Kashmir remarkably robust and the resilient. यहाँ से मैं आपको कुछ एक चीज़ें बताना चाहता हूँ। आपको पहले पता होगा कि एक ये यूटी है, क्या है, यूटी है, और यूटी होने के साथ साथ ही 370 जो है अब उसको मतलब जो उसमें लिखे गए प्रोविजन थे उसको क्या किया गया है, नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया गया है। तो आ, मैं यहाँ पर आपको पहले जम्मू कश्मीर का जो चित्र मतलब जो मैप है उसको दिखाना चाहता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अफगानिस्तान इसके साथ लगा हुआ है और सबसे कम सीमा शेयर करने वाला ये जो आ, हमारे देश के साथ कंट्री है और हमारा नेबर कंट्री भी है। उसके बाद अगर हम बातचीत करें तो ये अगर इस रीजन को आप देख पा रहे हैं तो ये क्या है, टेरिटरी है और इसे चाइना ने मतलब क्या किया हुआ है, उन्नीस सौ बासठ के दौरान इसको अपने कब्जे में कर लिया। इसको अक्साई चीन कहते हैं। ये जो आपको टेरिटरी दिख रही है यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, इस मैप में आप अक्साई चीन को बिल्कुल ध्यान से देख सकते हैं और ये रेड कलर में जो दिखाए दिखाया गया पोर्शन है इसकी बातचीत कर रहा हूँ मैं। तो ये जो है आपको अक्साई चीन का पार्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर मैं बातचीत करूं तो जो ये ये जो आपको ग्रीन कलर में देखने को पार्ट मिल रहा है ये पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है और ये कश्मीर और भारत के बीच में डिस्प्यूट का एरिया है। ये किसकी बात कर रहा हूँ, तो इसको ध्यान से देखिए। उसके बाद जो ये रेखा है, इस रेखा की अगर मैं बातचीत करूं, जो ये रेखा दिख रही है आपको, ये वाली ये रेखा जो है इसी को एक्चुअल में एलओसी कहते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल ये कहते हैं इसको। और ये भारत और जो जम्मू सॉरी जो भारत और पाक है उसके बीच में देखने को मिलता है। और अगर हम चाइना के साथ इस इस लाइन को देखें तो इसको बोलेंगे हम लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहेंगे इसको, sorry LOC line of control. और साथ में जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो किसके बीच में देखने को मिलेगी, वो आपको चीन और भारत के बीच में देखने को मिलेगी। तो यहाँ से आप ये चीज़ें देख सकते हैं। अब न्यूज़ क्या है, न्यूज़ हमें क्यों याद रखनी है, तो इसको देखिए हमें क्यों याद रखनी है, तो एक मिनट के लिए रुकना। यहाँ मैं आपको कुछ चीज़ें और बताना चाहता हूँ कि पहले तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जो जम्मू कश्मीर के वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर है कौन है, तो मनोज सिन्हा जी। कौन है, मनोज मनोज सिन्हा जी। उन्होंने ये जो बातचीत साझा की एक समिट चली थी और जम्मू कश्मीर के बारे में इन्होंने बातचीत कही कि जो जम्मू कश्मीर में जो परिस्थितियां बदल रही है और बदलने के पीछे उन्होंने कारण क्या बताए, तो मैं उसको भी आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और कहां पर ही उन्होंने ये बातचीत कही तो वो भी आपको बताने वाला हूं। तो उन्होंने ये जो बातचीत कही तो उन्होंने बोला कि अब जो जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर है उसका जो बुनियादी ढांचा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है मतलब सुधर रहा है।
सुधरने के पीछे उन्होंने बताया कि वहाँ पर शांति है और शांति के साथ साथ ही हर एक इंडस्ट्रियलिस्ट ये चाहता है कि उस जगह पर जाकर क्या करे, वो औद्योगिक क्षेत्र में इन्वेस्ट करे। और जब इन्वेस्टमेंट होगी तो उन्होंने बोला जम्मू कश्मीर में क्या होगी, आपकी जो जम्मू कश्मीर में क्या क्या होगा कि वहाँ पर रोज़गार की फैसिलिटी मिलेगी और वहाँ के युवा इसमें क्या करेंगे, युवा इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और यह इसकी जो इकॉनमी है वो कहीं ना कहीं डेवलप हो जाएगी। और ये जो बातचीत चली हुई थी तो बातचीत इन्होंने कही कि अब जम्मू कश्मीर का जो भविष्य है वो उज्जवल है और उज्जवल होने के साथ साथ ही कि वहाँ की जो इकॉनमी है उसमें जो युवा है, युवा का रोजगार भी मिलेगा और जो जीडीपी है वहाँ की बढ़ेगी। उन्होंने इस, इसके ऊपर अटैक किया। जो हमारे जम्मू कश्मीर में ये अलग, अलगा, अलगाववाद था, आतंकवाद था, भाई भतीजावाद था जो पहले हुआ करता था, अब उन्होंने ये बात कही कि ये कहीं ना कहीं पिछले कुछ समय से जो है ये कम हुआ है। और ये कहाँ पर बातचीत की जा रही है, मतलब जो ये बातचीत उन्होंने की, मतलब जो कंपैरिजन किया उन्होंने, तो बोला उपरा, उपराज, उपराज्यपाल जो है हमारे लेफ्टिनेंट जी, उन्होंने बोला कि जब फिल्म शूटिंग के लिए भी जम्मू कश्मीर क्या बना हुआ है, कहीं ना कहीं मुंबई फिल्म उद्योग के साथ इसके अच्छे से मजबूती संबंध बने रहेंगे। इसका मतलब ये है कि पहले जो भी हीरो या हीरोइन हुआ करते थे, डायरेक्टर हुआ करते थे, जम्मू कश्मीर में जाने से झिझकते थे, क्योंकि जिस रीजन में शांति होती है इन्वेस्टर वहीं पर इन्वेस्ट करता है, उसी रीजन में कहीं ना कहीं उस रीजन की तरफ मनी फ्लो रहता है और वहाँ पर आर्थिक गतिविधियाँ भी ज़्यादा देखने को मिलती है। क्योंकि जो हमारा जम्मू कश्मीर है केसर की भूमि और साथ में इसे भारत का स्वर्ग कहा जाता है, तो इस अगर इसकी तरफ हम देखें तो कहीं ना कहीं पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर गड़बड़ी हुआ करती थी। ये जो आतंकवाद की गतिविधियाँ थी उसकी वजह से ये सारा की सारी चीज़ें देखने को मिलती थी। उसके बाद अगर हम बातचीत करें तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं, doctor Mansukh Mandaviya launches e consultancy services under e Sanjeevani initiative in Telangana. देखो पहले तो आपको ये देखना कि ई संजीवनी हाल ही में किस राज्य ने शुरू की है, तो ई संजीवनी जो है ये तेलंगाना ने शुरू की है। अब ई संजीवनी में क्या है, ई संजीवनी के तहत ई परामर्श लिए जाएंगे और ई परामर्श किससे मीन्स इलेक्ट्रो, आप क्या करेंगे, इंटरनेट के माध्यम से जो तेलंगाना के लोग हैं वो अपनी समस्याओं या जो अपनी स्वस्थ स्वास्थ्य से रिलेटेड जो समस्याएं हैं उसको क्या किया जाएगा, उस उससे उस उसका परामर्श कर सकते हैं। और भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स में उन्होंने ये पहल की और उन्होंने बोला कि जो पिछले कुछ दिनों से जो बुनियादी ढांचा था उसको भी हम इम्प्रूव करेंगे और इसके साथ साथ ही डिजिटल के माध्यम से लोगों की जो चिकित्सा से संबंधित समस्याएं हैं उसको सुना जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अब डॉक्टर जो है एम्स के और जो अन्य जो डॉक्टर है वहाँ पर एक्सपर्ट जो होंगे वो क्या करेंगे, लोगों की समस्याएं सुनेंगे और उन, उनको मतलब सुलझाने का भी प्रयास करेंगे। तो ये ई संजीवनी जो है इसके माध्यम से ऐसा होगा। और ये जो है पिछला मैप था जिसको मैंने यह मुझे अच्छा लगा लगाया हुआ, आप देख सकते हैं, इस मैप को भी देख सकते हैं।
ये कहीं ना कहीं अच्छा लगा और मैंने इसको लगा दिया हुआ है। तो ये चीज़ें आपको क्या करनी है, अच्छे से याद रखनी है। अब इसको क्यों लगाया है, तो इसके पीछे एक राज है, ध्यान से सुनना। ये जो लद्दाख का रीजन है, यहाँ पर कुछ होने वाला है। जो अभी जी ट्वेंटी की जो मीटिंग होने वाली है, वो भारत उसको उसकी अध्यक्षता करेगा और लद्दाख को डिक्लेयर कर दिया कि इस रीजन में क्या होगा कि ये जी ट्वेंटी के जो डेलीगेट आएंगे उनको यहाँ पर बिठाया जाएगा और इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और साथ में जो इसके साथ में लगने वाले जो एरियाज़ है उसको क्या किया जाएगा, उसको पूरे वर्ल्ड के अंदर एज अ टूरिस्ट हब बना बनाने का प्रयास किया जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि किस जगह पर ये समिट होने वाली है और जी ट्वेंटी की समिट आपको पता है भारत 2023 में इसको क्या करने वाला है, इसकी अध्यक्षता करने वाला है। इससे पहले की बातचीत की जाए तो इंडोनेशिया का मतलब जो इंडोनेशिया को प्रेसिडेंसी दे के रखी थी। तो ये जो बातचीत है, ये बातचीत हमारे जो यूनियन टेरिटरी लद्दाख में ये जो बातचीत होने वाली है, ये अगले अप्रैल 2023 में ये सारी की सारी बातचीत होने वाली है और India will host over 200 meeting in the over 50 cities across the, तो हमारे देश के अंदर दो सौ मीटिंग होने वाली है और इन 200 मीटिंग को अलग-अलग जगह पर जो क्या किया जाएगा, अलग-अलग जगह पर जो किया जाएगा और ये डिफरेंट डिफरेंट जो सिटीज़ है उनमें ये किया जाएगा और 32 डिफरेंट वर्क स्ट्रीम, मतलब अलग-अलग 32 जो वर्क्स है वो इसमें किए जाएंगे। और इसके साथ साथ ही in the Maidan meeting G twenty preparation UT adviser Umang Narula, ये जो हमारे क्या बोलते हैं लद्दाख की बातचीत की है, तो उन्होंने ये बातचीत लोगों के साथ कही कि ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि इंडिया जो है मतलब प्रेजाइड, प्रेजाइड कर रहा है और साथ में लद्दाख में ये हो रहा है। ये एक स्वर्णिम काल है, ये स्वर्णिम युग है। इसके साथ ही अगर हम बातचीत करें तो लद्दाख डिवीजन कमिश्नर जो है डी ट्वेंटी के नोडल ऑफिसर होंगे और वहाँ पर ये सारी की सारी जो गतिविधियाँ हैं अगले अप्रैल 2023 में होने वाली है, उसकी पूरी की पूरी प्लानिंग करेंगे और सिक्योरिटी के पर्पज़ से भी यहाँ पर क्या किया जाएगा, अच्छे से प्रपोज मतलब प्रोविजन किया जाएगा। और इसके साथ अगर मैं बातचीत करूं तो इसका स्लोगन क्या है, इसका जो थीम क्या है, तो थीम क्या है, वन अर्थ, इसको या, अच्छे से याद रखना, one earth one family one future. ये जो है जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस की जो मीटिंग होने वाली है इंडिया में, लद्दाख से ये पहली मीटिंग शुरू होगी। इसके अलावा फिर अलग-अलग जो सिटीज़ है उसमें अलग-अलग मीटिंग होगी और इसका थीम ये है, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है क्या करनी है आपने अच्छे से याद रखनी है। अगर कोई बच्चा हिंदी में देखना चाहता है तो हिंदी में यहाँ पर लिखा हुआ है केंद्र शासित लद्दाख में ये कार्यक्रम होने जा रहा है और आपको अच्छे से याद रखना है। ये चीज़ें जो है मैंने आपको बता दी, ये आपकी वही चीज़ें लिखी हुई कि ये कहाँ पर होने वाला है और सारी की सारी चीज़ें मैं आपको डिफाइन कर चुका हूँ। और यहाँ की संस्कृति के बारे में जानने का काफ़ी ज़्यादा मतलब शुभ अवसर मिलेगा किनको, जो डेलीगेट आए होंगे डिफरेंट डिफरेंट कंट्री से। इसके अलावा जो हम बातचीत करें तो मैंने आपको थीम भी बता दिया और सन भी बता दिया और थीम में जो लिखा हुआ है ये लिखिए, थीम थीम लिखा है वसुदेव कुटुंबकम या one earth one family one future. ये इंग्लिश वाला है और ये हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, वसुदेव कुटुंबकम। आपको पता होगा भारत ने ही ये पूरे वर्ल्ड को इस तरह का भाव दिया हुआ एक मात्र भारत जो है पूरे वर्ल्ड के अंदर एक शांति दूत की तरह काम कर रहा है और अब पहले भी किया है, अभी भी इस तरह का जो रोल है निभा रहा है। तो इसी वजह से ये थीम दिया गया है। आगे नेक्स्ट वन जो है Bengaluru Cantt railway station to be develop as a world class terminal. कुछ नहीं पूछेंगे ये क्वेश्चन सीधा मतलब न्यूज़ अगर मैं बोलूँ तो हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को वर्ल्ड क्लास टर्मिनल के तौर पर घोषित किया गया है या किस राज्य में world class terminal railway station बना है, तो ये बेंगलुरु डिटो ऐसे ही इसको क्या करना है याद रखना। अब अगर आप बातचीत करें तो ये कैसे, तो यहाँ पर जो डेवलपमेंट या जो सर्विसेज की बातचीत करें, इंफ्रास्ट्रक्चर की बातचीत करें, वो कहीं ना कहीं अन्य जो रेलवे स्टेशन है उससे कहीं ना कहीं बेहतर होगा। यहाँ पर अन्य जो रेलवे स्टेशन है उससे कई ज़्यादा अलग सी फैसिलिटी दी जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप पिक्चर से ही देख पा रहे हैं कि यहाँ का जो सिस्टम है कुछ अलग सा है। ये देखिए सिस्टम ही कुछ अलग सा होगा, तो इसी वजह से इसे वर्ल्ड क्लास वन जो रेलवे स्टेशन डिक्लेयर किया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि ये लक्ष्य जो है फरवरी तक आगे, मतलब अगले साल फरवरी तक ये क्या किया करना है, पूरा करना है। और इस वजह से इसे क्या नाम दिया जाएगा, बेंगलुरु कैंट को विश्व स्तरीय टर्मिनल का दर्जा दे दिया गया है। आपसे क्वेश्चन क्या बन सकता है कि हाल ही में किस जो रेलवे अड्डे को या रेलवे स्टेशन को वर्ल्ड क्लास वन टर्मिनल बनाने का डिक्लेरेशन किया गया है, घोषणा की गई है। इससे ज़्यादा हमें यहाँ कुछ नहीं देखना है। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू, आपको पता है अभी हाल में ही ये हमारे जो हमारा जो देश है उसकी प्रेसिडेंट बनी हुई है। तो Hanukkah greeting to Israel president, मैं आपको ये बता चुका हूँ, जो हमारे पीएम जी थे उन्होंने भी ग्रीटिंग दी और साथ में जो हमारे क्या बोलते हैं पीछे आयरलैंड के हमने प्रेसिडेंट की बातचीत की और जो राष्ट्रीय जो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो है इजराइल के राष्ट्रपति हनुक्का अभिवादन, हमने पीछे आयरलैंड के प्रेसिडेंट की सॉरी जो पीएम की बातचीत भी की है और यहाँ पर राष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति को क्या कर रहे हैं, ग्रीटिंग दे रहे हैं। तो यहाँ से हमारे पास यही न्यूज है कि द्रौपदी मुर्मू ने हाल ही में क्या किया, इजराइल के जो नए राष्ट्रपति चुने गए हैं हनुक्का अभिवादन, उनको क्या किया, उनको ग्रीटिंग दी, उनको ग्रीटिंग का मतलब अभि अभिवादन दिया या उन, उनको मतलब एक एक बात एक मुबारकबाद की तरफ मतलब मुबारकबाद दी और बोला कि हम और जो भारत और जो इजराइल है वो मिलकर क्या करेंगे, कहीं ना कहीं पूरे वर्ल्ड को क्या करेंगे, एक शांति का संदेश देंगे और पूरे वर्ल्ड को रोशनी की तरफ ले जाएंगे और इसके लिए पीछे जो है पॉजिटिव थिंकिंग जो होगी वो कहीं ना कहीं काम करेगी। तो ये चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है। UNESCO looks as a looks to set up fund to promote the ancient and the tribal in sorry language across the globe. यहाँ पर हमें uh, कुछ याद नहीं रखना, पर हाँ एक चीज़ आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट लगेगी कि जो uh, ये जो न्यूज़ लगाई है मैंने क्यों लगाई है, यूनेस्को क्या करेगा, जो एंशिएंट एंशिएंट टाइम की प्राचीन समय की जो लैंग्वेज थी और जो ट्राइबल थे उनको आगे ले जाने का प्रयास करेगा। तो आपसे पूछ सकते हैं कि हाल ही में किस संस्था ने, किस संस्था ने जो प्राचीन भाषाएँ थी और जो प्राचीन कबीला, कवि, कबीले हुए करते थे उनके कल्चर, संस्कृति और भाषा को आगे बढ़ाने का पूरे वर्ल्ड के अंदर प्रयास करेगा। तो ये कौन है? ये जो है ये यूनेस्को है। अगर मैं यहाँ से आप, यहाँ पर आपको बातचीत करूँ तो आपने पढ़ा होगा प्राकृतिक, पाली, शारदा, ये सारी की सारी जो है लिपियाँ हैं, इसको डेवलप करने का प्रयास करेगा कौन? यूनेस्को ने ये स्टेप उठाया है। इसके अलावा अगर हम बातचीत करें तो जितनी भी पुराने टाइम की कल्चर है उसको क्या किया जाएगा, उसको अपलिफ्ट करने का प्रयास करेगा। और ये किसका डिसीजन है? ये डिसीजन जो है यूनेस्को का ये डिसीजन है, आपको अच्छे से याद रखना। तो ये चीज़ें जो है अब अलग अलग पूरे वर्ल्ड के अंदर, ऐसा नहीं कहीं सिर्फ एक स्पेसिफिक एरिया को डिफाइन किया जाएगा, ये जितने भी अलग अलग पार्ट है, जैसे अब कनाडा की बात करें, नॉर्वा की, नॉर्वे की बात करें, यूक्रेन, बोलिविया, जिन जगहों पर भी जिन जो कंट्री थी उन कंट्री में अगर ये ट्राइब थे और वहाँ पर ओल्डेस्ट लैंग्वेज थी, उनको डेवलप करने का प्रयास किया जाएगा। ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। आप अगर खेल के दर्शक हैं और खेल में इंटरेस्ट रखते हैं तो अर्जेंटिया, जो अर्जेंटीना था, are the new FIFA World Cup champion beating defend champion France four, मतलब जो four two in the penalty. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सबसे देखा जाने वाला जो गेम है वो फुटबॉल ही है और इसका ये जो जीता है अभी हाल में ही किसने जीता आपको अच्छे से पता चल गया होगा। और जीतने के बाद क्या हुआ कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो अर्जेंटीना हो कहाँ पर है, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल, मिल रहा है कि जो पैसिफिक ओशन के साथ में कहीं ना कहीं थोड़ा कुछ दूरी पर लग रहा है, साथ में चिली, उरुग्वे और साथ में जो पराग्वे हैं इसके साथ में लगने वाली कंट्रीज़ है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है कि किस कॉन्टिनेंट में पड़ता है तो आप कॉन्टिनेंट अच्छे से जान पहचान के हैं। और यहाँ पर आप इसका हिंदी में देख सकते हैं कि अर्जेंटीन, अर्जेंटीना जो था उसने क्या किया, फीफा वर्ल्ड कप जीत लिया है और किसको हराया, फ्रांस को हराया है। और सबसे ज़्यादा जो वर्ल्ड कप जो मतलब विश्व में देखे जाने वाला खेल है ये जो है आपका फुटबॉल है और फीफा कप जो है इससे जुड़ा जुड़ा होता है। और ये कहाँ पर हुआ था तो आपको अच्छे से देखना कि अर्जेंटीना ने दोहा के लुसेल स्टेडियम में, तो जो दोहा दोहा जो है आपको पता होगा कतर के आसपास में देखने को मिलता है, तो ये दोहा के लुसेल स्टेडियम में, तो ये अच्छे से याद, याद रखना कि कहाँ पर ये जीता, तो स्टेडियम भी इंपॉर्टेंट बन गया है स्टेडियम। और आपको पता है कि ये कतर कहाँ पर पड़ता है, बताइए मुझे किस कंट्री में ये कतर देखने को मिलता है।
और कैसे हराया आपको अच्छे से पता चल गया। कब हुआ ये? 2022 का फीफा विश्व कप था और जीतने वाली जो टीम है उसका नाम याद रखना। और अर्जेंटीना से लियोनेल मेसी और एंडल जी मारिया के माध्यम से दो गोल की बढ़त की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से और क्या क्या चीज़ें याद रखने वाली हैं, ध्यान से सुनना। हमारे लिए और क्या क्या यहाँ से इंपॉर्टेंट है, तो और जो चीज़ें हैं और यहाँ से और कुछ भी आपको क्या करना है, मतलब नहीं करना है। एक मिनट रुकना, मुझे ऐसा लग रहा है कहीं कुछ दिक्कत तो नहीं होगी है, दिक्कत हो गई है क्योंकि जो आई थिंक मैंने कुछ बनाया था वो मुझे दिख क्यों नहीं रहा है। ये ऐसा लग रहा है कि यहाँ पीडीएफ गायब सी हो गई है। एक मिनट रुकिए, थोड़ा सा वेट कीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही रखेंगे, जो बचा हुआ उसको क्या करेंगे कल करेंगे, क्योंकि आई थिंक मैंने यहाँ पीडीएफ लगाई थी पर मुझे दिख नहीं रही, तो ऐसा लग रहा है या कहीं और पीडीएफ तो है पर शो शो क्यों नहीं हो रही है। चलिए इतना ही कीजिएगा और इसके बाद का जो बाद की जो क्लास है उसको क्या करेंगे, उसको उसके बाद में कर दूंगा। पर अभी मैंने प्रिपेयर किया है पर आ, आ, मैं यहाँ पर देख नहीं पा रहा हूँ इसको जो मतलब प्रिपेयर किया था, तो आई थिंक क्या दिक्कत है मुझे नहीं पता, कोई टेक्निकल बीच में फॉल्ट है। तो अच्छे से इसको पढ़ना। धन्यवाद, जय हिंद। और एक बार ये ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा और इस इसमें और क्या बदलाव किए जा सकते हैं, सजेशन ज़रूर दीजिएगा ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसको प्रोडक्टिव बना सकें। धन्यवाद, जय हिंद।